हाँ, मेरा बच्चा सर एकदम बीस साल का है अभी। जब साढ़े सत्रह साल का था तब उसको ब्रेन हेमरेज हो गई थी। अचानक से बैठे बैठे सर दुखा और बस आधा घंटा के अंदर सर सीवियर हेमरेज हो गया। उसके बाद वो कोमा में चला गया था। डॉक्टर ने कहा था कि वो कोमा से निकल नहीं पाएगा, लेकिन वो बचेगा भी नहीं चौबीस घंटे से ज्यादा। फिर भगवान की कृपा हुई, बहुत कृपा हुई, भगवान ने उसे बचाया। पंद्रह दिन के बाद वो कोमा से बाहर भी आया। लेकिन उसके बाद से ना वो vegetative state में ही रह गया। मतलब अभी भी वो आँखें घुमाता है, हाथ पैर हिलाता है, लेकिन कॉन्शियस नहीं हुआ है। वो बस अ, सोया हुआ रहता है। आप बोलेंगे तो हम उसको आपको दिखा सकते हैं। वो बस सोया हुआ रहता है और बस आँखें घुमा घुमा के देखता है, लेकिन कॉन्शियस नहीं हुआ। आज आपका प्रोग्राम के बारे में सुनी कि कुछ चिकित्सा ऐसे होती है, आज मैंने फर्स्ट टाइम ही ऐसा कुछ सुना है। तो मैं बोली कि एक बार आपसे पूछ के देखूँ, अगर बच्चे के लिए कुछ ऐसे कुछ देखिए सर, मेरा बच्चा।
अच्छा, एक बात बताइए, आ, ये कोई चीज समझ पाता है ना कि नहीं समझ पाता?
नहीं समझ नहीं पाता है सर, कॉन्शियस ही तो नहीं है बस।
आप जो बोल
नहीं समझ पाता है सर, समझ नहीं पाता है, कॉन्शियस नहीं है खाली। अभी हम लोग को दो तीन दिन से ऐसा फीलिंग हो रहा है कि शायद ये सुनता है, क्योंकि थोड़ा सा आवाज देने से ना, हनी हनी, देखिए थोड़ा सा आवाज दिया ना तो लेफ्ट साइड की तरफ अपना आई बॉल मूव किया।
हम्म,
ये दो दिन से थोड़ा सा लग रहा है, थोड़ा सा। वो भी hundred percent we are not sure कि वो सुन पाता है कि नहीं सुन पाता है, हंड्रेड परसेंट हम नहीं बोल सकते।
देखिए देखिए एक बात मैं बता देता हूँ। पहली बात तो,
लेकिन सर कुछ अगर है चिकित्सा तो प्लीज बताइए।
हाँ, पहली बात तो मैं आपको बताता हूँ। पहली बात तो ये कि आप बहुत कुछ एक इंसान के लिए नहीं कर सकते। उसके जीवन में उसका भाग्य और उसका कर्म बहुत कुछ निर्धारित करता है।
हाँ।
हम परेशान जरूर हो जाएँगे, मगर क्या है कि जब एक इंसान vegetative state में होता है तो उसके सेंसेस भी डाउन होते हैं।
हाँ सर।
हमें लगता है कि उसको तकलीफ हो रही होगी, मगर प्रकृ- मगर प्रकृति, ईश्वर ऐसा काम करते हैं कि उसको तकलीफ भी उतना नहीं हो रहा होता।
हाँ गुरुजी।
दूसरी बात, ऐसे केस में नस्य, हाँ, ऐसे केस में नस्य काम करते हैं और उनसे ब्रेन पे इंपैक्ट डायरेक्टली जाता है।
अच्छा गुरुजी।
ठीक है ना? कुछ नस्य काम करते हैं जो नाक के थ्रू, नस्य होता है जो नाक के जरिए सुंघाया जाता है या कुछ डाला जाता है।
नस्य क्या होता है गुरुजी? हम्म।
ठीक है ना? वो नाक के थ्रू ना ब्रेन, हाँ, नाक के थ्रू ब्रेन में इंपैक्ट करता है।
अच्छा गुरुजी।
तो नस्य चिकित्सा के आप भी ढूंढिए, कोई लोग हैं तो कुछ तो हम रेकमेंड कर सकते हैं। हमारे पास में आयुर्वेदिक डॉक्टर्स हैं जिससे आप कंसल्ट कर लीजिए, आप अपना नंबर छोड़िए, आपको बताएँगे। ऑनलाइन ही होता है, आप उनको बता दीजिएगा, वो एक
हम्म।
शेड्यूल आपको बता देंगे कि इसमें कौन कौन सा नस्य दे सकते हैं, कैसे कैसे दे सकते हैं, और वो भी अवेलेबल भी करवा देंगे आपको, है ना, वो अवेलेबल भी आपको करवा देंगे।
अच्छा गुरुजी। ठीक है गुरुजी।
तो वो कंसल्टेंसी आप कर लेंगे तो नस्य अवेलेबल करवा देंगे, कंसल्टेंसी के हम आपसे कोई चार्ज भी नहीं लेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद गुरुजी।
ठीक है, हाँ हाँ, और हम हाँ, और हम कोशिश करते हैं कि आ, देखिए यहाँ से ना दो ही ऑप्शन है।
अभी हम लोग की फाइनेंशियल कंडीशन बहुत खराब हो गई है।
एक तो जो भी जो भी इसके साथ में ट्रीटमेंट किया होगा
हाँ गुरुजी। हाँ।
उससे ब्रेन का में डैमेज हो गया,
हाँ।
ब्रेन में डैमेज हुआ है, ब्रेन का डैमेज
हाँ, आप बोलेंगे तो आपको पर्सनल में हम सीटी स्कैन भेज देंगे, आप बोलेंगे तो, आप देखना चाहेंगे तो।
उसकी जरूरत नहीं है, वो मुझे दिख रहा है कि इसका डैमेज होगा।
हाँ।
तो यहाँ से दो ही चीज होती है, या तो ये उठ जाए
हाँ।
या तो ये दूसरे जन्म की तरफ में जाए,
हाँ।
है ना, क्योंकि ये स्टेट जो है किसी के लिए भी ठीक नहीं है, उस जीवन के लिए भी ठीक नहीं है और परिवार के लिए भी ठीक नहीं है।
हम्म।
हम कोशिश करते हैं कि अगर ब्रेन को रिवाइव कर, करने की, तो इसीलिए आप अपना नंबर छोड़ दीजिए, आपको कुछ हम नस्य नस्य बताएँगे
हम्म। हाँ। हाँ छोड़। आ, हाँ गुरुजी।
तो उससे ब्रेन पे सीधा सीधा इम्पैक्ट पड़ेगा, है ना, सीधा सीधा इम्पैक्ट पड़ेगा, तो कोशिश करते हैं इसको रिवाइव करने का।
अच्छा गुरुजी। हम चैट में नंबर छोड़ देते हैं और व्हाट्सएप में भी नंबर छोड़ देते हैं।
हाँ, चैट में नंबर छोड़, हाँ।
पहले गुरुजी कोई भी डॉक्टर बोलता नहीं था ये ठीक होगा, लेकिन भगवान का बहुत बड़ा आशीर्वाद है कि लास्ट चार पाँच महीने से ना अब डॉक्टर बोलने लग गए हैं कि इसको थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट होने के चांसेस बन रहे हैं, आप लोग पेशेंस मत खोइए, ये धीरे धीरे इम्प्रूव हो रहा है। तो तीन चार महीने से ना रोज एक परसेंट, आधा परसेंट, पॉइंट फोर परसेंट इसके अंदर इम्प्रूवमेंट दिखाई भी दे रहा है। थोड़ा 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 करके ना, पहले हाथ पैर हिलाता ही नहीं था, सीधा पड़ा रहता था, अभी दोनों हाथ पैर सब हिलाना चालू कर दिया है, अभी आँख भी घुमाना चालू कर दिया है।
हम्म हम्म।
तो ऐसा है कि अगर आप लोग का आशीर्वाद रहा और कृपा रही तो उम्मीद करते गुरु जी बच्चा ठीक हो जाएगा।
हाँ, ये ईश्वर जो करेंगे अच्छा ही करेंगे, भरोसा कीजिए, घबराने से कुछ होगा नहीं।
हम्म। हाँ। हाँ।
हाँ, घबराने से कुछ होगा नहीं, हिम्मत बाँध के जो हो सकता है वो करते हैं, ठीक है ना, जो हो सकता है, बाकी बाकी सब ईश्वर पे छोड़िए।
ठीक है गुरुजी, हम नंबर देते हैं अपना। ठीक है गुरुजी, ठीक है गुरुजी। Thank you गुरुजी, धन्यवाद गुरुजी, प्रणाम गुरुजी।